आयोडीन अल्पता विगार याने की आयोडीन की कमी से होने वाले रोग आज भी एक बड़ी समस्या बने हुए है दरसल आयोडीन हमारे मस्तिश्क एवंशरीर के विकास के लिए बहुत जरूरी है हमें रोजाना अपने आहर में 100-150 माइक्रोग्राम आयोडीन की आवशकता होती है इसकी कमी से होने वाली सबसे आम और गंफीर बीमारी है घेंगा इसमें थायरायट ग्लैन में बड़ी गिल्टी बन जाती है इसे गोईटर भी कहते हैं इसके अलावा इसके कमी से जटिल स्वास्त समस्याइं भी हो सकती है जैसे शारिरिक और मानसिक कमजोरी, महिलाओं में गर्भवस्ता के दौरान एबॉर्शन, बच्चों का मंद बुद्धी होना, गूंगा बहरा या बॉना होना, इस तरह के समस्याइं आम तौर पर सामने आती है देश में आज भी करीव सात करोड आबादी आयोजीन अलपता विकार से ग्रसित है यह माना जाता है कि पहाडी और ओद्योगी क्षेत्रों में यह जादा पाया जाता है पर नवीनतम सर्वेक्षणों के मुताबिक मैदानी इलाकों में भी इसका असर समान दिखाई दे रहा है आयोजीन की कमी से होने वाली गंभीर बीमारियों से आप बच सकते हैं कुछ सरल से उपायों को अपना कर जैसे कि आयोजीन युक्त नमक ही खाएं आहार में अन, साग, सबजियां, दूद और अंडों को शामिल करें कुछ समूतरी जीवों में भी आयोजीन पर्याप्त मात जो 2011 में घटकर 32 हो गई, लेकिन 2012 की रिपोर्ट के मताबिक भारत अभी भी ऐसे 16 देशों में शामल हैं जो गंभीर रूप से इस कमी से पीडित हैं और अभी भी भारतीय आबादी का 15 प्रतिशत इन बीमारियों से ग्रसित हैं, जबकि सामाने आवस्था आने के लिए इसे 5 प्रतिशत से कम होना चाहिए, इसके परिणाम जितने भयावे हैं उपाय उतने ही सरल, आयोडाइस नमक और खाने पीने का कुछ विशेश ध्यान, और हम अपने आने वाली पीडि को दे सकते हैं एक सुखद, उजवल और स्वस्थभविश्य, कैमरमेन प्रमोदनेगी के स प्रमातियागी, GG News, टले